आप लोगों का हमारे अमेजिंग चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है यह एक ऐसा बोड इसमें आप कुछ भी चेक कर सकते हैं छोटी प्रोडक्ट से लेकर बड़े प्रोडक्ट चेक कर सकते हैं इस वीडियों को पूरा देखने के लिए आपको बताते हैं कैसे बनेगा कैस चलेगा कैसे काम करेगा चलिए देखते हैं क्या कैस में चाहिए एक तो पले छोटा वला बूड ले ले लेंगे मार्केट में मिल जाता है सतरस सिरुत्वे में यह करीब डेंट्सों का मिलेगा बॉल्ट मीटर है एक होल्डर चाहिए होल्डर को टाइट करने के लिए दो स् पर काम ही क्या करना सिरीज करना है टाइम ना खतम करते हैं हमने सारा इस रूप खोल रखा है अब में निसान लगाना था जो कि वह पहले से निसान लगा दिया है यह देखें यहां पर इसको होल करना है यहां से होल कर देना है इस पर हमारा है टाइट हो जाएगा इसका भी करते हैं, और यह देखिए हमारा boltmeter है, इसका भी हमने marking कर रहा यहाँ पर, इसमेंसे रहे हमारा boltmeter हो जाएगा, अज में यहाँ पर कनेकशन करना है, तो समेकशन भाना है, पर फ़र ने यह मार्किंग यह कर ले। कि हम तो शोल्डिंग से करें आप कोई भी घरम चीज उससे कर सकते हैं पर यहां हम होल्डर कर लेते हैं कि यहां पर में होल्डर करें वाला स्कुरूप करना है कि थोड़ा साफ कर लेका अच्छा लगने लगेगा देखिए अभी हमारा पूड़ी अच्छी तरह से यहां पर आ जा रहा है होल से वूल मिल गए यहां से वायर निकल आएगा अब में क्या करना है कि इसका होल करना है इसका हम और कर लेते हैं थोड़ा साफ सफाई करना है थोड़ा साफ क्लीन कर देते हैं इसको अब चाकू या ब्लेट के मदद से इसको काट सकते हैं अगर आपके पास एक कटर ना होतु है यहां से इसको खोल लेंगे यहां से इसको खोल लिए अब हमारा वायर हो जाएगा अंदर अंदर की तरफ हो जगया अंदर की तरफ हो गया तो हम इसको अंदर से भी लगा सकते हैं थोड़ा इसकी क्वाल्टी और बढ़ जाएगी देखने में लुक देखिए अब इसको हम अंदर से लगा दिए अब हमारा वायर अंदर से आगया इससे टाइट कर दिए अब हमारा बोल्ट मीटर उपर दिख रहा है बोल्ट मीटर हो गया अब यहां से हमें होल्डर का कनेक्शन और करना है यह होल्डर का कनेक्शन कर देते हैं पूरा इसको काटने का कोई मतलब ना था अब देखिए हमारा यहां पर चार वायर हो गया यह दो दो हमारे मेन आए हैं, यह दो हमारे होल्डर के होगे हैं, और यह हमारे बोल्ट मेटर के होगे हैं, और यह हमारे दो मेन आए हैं, अब इन सब का इसमें कनेक्शन करना है, तो बोल्ट का जो वायर है, जो बाहर से हमारा दोनों वायर है, इन दोनों को तो एक साथ कर द यह हमारा bolt wire हो गया यह रहेगा हमारा series ने तो यहां से पहले हमारा switch है switch से यहां से निकालेंगे इस पर देखिए हमारा connection हो गया कि यहां एक और wire डूड़ना है जो न्यूटल का है और एक फेस यहां लगाएंगे और दो बल्व का यहां पर लगाएंगे अब इसका हम लाइब आप लोगों को दिखाएंगे जलाकर कई से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है अगर आपको समझ में ना तो इसकी इंसाट ले सकते हैं कौन सा वायर कहां गया है करेंगे हम आप लोगों को अपना नमबर देंगे उस पर बात कर सकते हैं अब हमें इसको अच्छी तरह से बिठा देना है अगली बार यहां पर हम बोल्ट और अंपियर दोनों मीटर लगा कर बताएंगे कि यह आप इस पर जो कुछ भी चेप करेंगे तो आपका बोल्ट कितना आ रहा है अंपियर कितना रहा है हमारा इंडिगेटर जलने लगा बोल्ट हमारा 210 टूटल 210 बोल्ट है इस बल्ब को यहां पर लगा देंगे यह हमारा सिरीज बनकर तैयार ओके हो गया यहां से भी यह जलेगा नहीं अब इसको चीक करते हैं कि हमारा एक काम कर रहा है कि नहीं तो आईए हम इस तरह दो बल्ब लगा कर दिखाते हैं आपको अब देखिए हमारे दो बल्ब लग गए देखे हमारा एक बल्ब जलना है इस बटन को हमने आन कर रखा है यानि हमारा ये डारिक्ट है इस बटन को आन की है तो डारिक्ट है अब इसको आप कर देंगे सीरीज हो जाएगा देखिए अब दोनों बल्ब जलने लेगे सीरीज हो गए और यहां पर हमारा बोल्ट भी यानि ये डारेक्ट हो गया जैसे इसको हम आप करेंगे दोनों बल्वियानी सीरी चलने लगा देखिए हैने कमाल का जुगार अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को सस्क्राइब करें लाइक करें और ज्यादा ज्यादा सेर करें और कोई जनकारी चाहिए या इसमें कोई बनाने में दिक्कत आ रही हो तो हमें कमेंट में जरूर लिखें हम आप को अपना नम्मर देंगे अपना नम्मर सेंड करें उस नम्मर पर हम कॉल करके आप लोगों से बात करेंगे तब तक के लिए धन्जबाद मिलते हैं एक और ऐसे ही अमेजिंग नेक्स्ट वीडियो में